तो आज लाब पाचम है ना तो उसके लिए हम खाना बनाने वाले हैं फूल डेश बनाने वाले हैं तो यहां पे सबसे पहले हमने दूद लिया है करीब एक लीटर जिता दूद लिया है और उसके अंदर अब हम एड़ करें शकर तो यह हम बनाने वाले हैं दूद पाक तो इस को हमने थोड़ा गरम कर लिया है फिर गरम होने के बाद इसके अंदर हम एड़ करेंगे वन टीस्पून जितना इसके अंदर इलाइची ज्राइफल और केसर का पाउडर है वह एड़ कर रहे हैं यहां पर दो टीस्पून एड़ कर दीजेगा और साथ ही इसके अंदर हम पाक कर रहे हैं तो पाक के ता कि कि थो होता है कि रोक ड्राइफारू्ट सब्सक्व भर 59 donald को सर्व कर इसके अंदर पको हमें इसे गरम करते शाना है तो ये देखे इस तरह से थोड़ा सा ये उबलने लगा है अब भी थोड़ा सा और घाडा करना है हमें और थोड़ा सा कम भी हो जाएगा दूर तब तक हमें इसे पकाना है और अब क्या करेंगे सबजी बनानी है तो आलू की सबजी बनाएंगे र बहुत ही अच्छी लगती है और हर बार जब सब्जी बनाओ तब अच्छी से धो लिया करो अलु को धोने का में मोटीवियों होता है कि उसके अंदर का जो एक्स्ट्रा स्टार्च होना वो सारा निकल जाता है तो जो भी सब्जी बना रहे हो उसे फ़र दोलिया करो क्योंकि उसके अंदर मिट्टी बीटी लगी हो तो वो भी निकल जाए अभी एक कूकर के अंदर ना हमने ओल ले लिया है करीब तीन चार्च हमचीता ओल ले ले लेंगे क्योंकि और ज्यादा होगा तभी तो सबजी में मजा आएगी ना तो ऑईल के अंदर अब हम राई दाल अब यह दोनों को अच्छे से चटक जाए ना उसके बाद हम हिंग डाल देंगे हिंग से क्या होता है कि पेट में दर्द नहीं होता है खाना एकच्छा भी लगे ना थोड़ा थोड़ा सा एकदम थोड़ा सा एड़ किया है आचार मसाला यह वाली जो रेसिपी है ना हम अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर देना है अब बना रहे है हम लोग रसे वाले आलू तो रसा तो इसके अंदर ज्यादा जाएगा यानि फानी ज्यादा डार दीजेगा यूंकि आलू जो है न वह कच्छे भी है तो उसे पकने के लिए भी तो हमें डालना पड़ेगा थो सब्सक्राइब देखे हमारा दूद जो है दूद बाक वह भी बन रहा है और सात में अब हम इसकी सी टीया दो लगा देंगे दो विसल तक हमें के सुफ्कर लेना है सब्सक्राइब और यहां पे आटा जो है वह बहुत ही अच्छे से लग चुका है यह देख रहे हैं अपन अब जब तक की ओयल गरम होता है तब तक हम लोग हमारी सारी पूरिया जो है न वो बना करके रैडी कर लेते हैं क्योंकि पूरियों को तलने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है बस अंदर ऑयल के इंदर डाला एक साइट से फूली दूसरे तरफ पलत दी और बस बन जब दोनों फूल जा दिया ना दोनों को साथ में निकालना पड़ता है इससे अच्छा एक एक करके ही फ्राइ करेंगे तो यह देखे अच्छे से फूली फूली सी हमारी पूरिया जो है वो रैडी हो चुकी है और अगर आपकी पूरिया न सारी साइड से इवनली बेली हो कीजेगा सब्सक्राइब कर दीजेगा और बने रहेगा हमारे साथ और कमेंट करके बताएगा अगली रसीपी कौनसी चाहिए इंस्टाग्राम और फेस्बूक के भी फालो कर दीजेगा सी यू